रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने Electoral bond से रिलेटेड एक हिस्टोरिकल जजमेंट पास किया है और इस केस का नाम है Association for Democratic Reforms versus Union of India. और इस केस में फाइव कॉन्स्टिट्यू फाइव जजेस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने यूनानिमस तरीके से ये हेल्ड किया है कि जो Electoral bond scheme है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और वो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 19(1)(a के वॉयलेशन में है। वेल, क्या है ये सारा मामला और क्या होता है इलेक्ट्रल बॉन्ड्स, उसको देखते हैं थोड़ा ब्रीफ में। ना पहली चीज़ तो ये है कि ये इलेक्ट्रल बॉन्ड्स होते क्या हैं। इलेक्ट्रल बॉन्ड्स एक ऐसी स्कीम है जो कि बीजेपी गवर्नमेंट ने 2017 में निकाली थी, जहाँ पे कोई भी व्यक्ति या कोई भी कंपनी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को जिसको वो सपोर्ट करता है या करती है, उनको वो फंड कर सकता है, फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट कर सकता है या फिर उसको डोनेशन दे सकता है। और ऐसा क्यों किया जा रहा है? ताकि वो उस पॉलिटिकल पार्टी का वेलफेयर हो, यानी कि for the welfare of that political party which this person supports. Now another important thing is, जब इलेक्ट्रल बॉन्ड्स इशू किए जाएंगे तो वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ही इशू किए जाएंगे और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई की कुछ स्पेसिफिक ब्रांचेस द्वारा ही इशू किए जाएंगे जो कि गवर्नमेंट ने ऑथराइज किए होंगे। तो इससे होगा क्या कि जब भी एक व्यक्ति को किसी पॉलिटिकल पार्टी को अगर फंड करना है या डोनेशन देनी है तो वो उसको डायरेक्टली कैश में ना देकर Electoral bond नाम का एक इंस्ट्रूमेंट ड्रॉ करवाएगा और उस इंस्ट्रूमेंट को उस पॉलिटिकल पार्टी के हेडक्वार्टर्स में जब वो डिपॉजिट कर देगा और वो पॉलिटिकल पार्टी उसको तब एनकैश करवा सकती है। तो इस तरीके से जो पॉलिटिकल फंडिंग है वो इस तरीके से होगी, ना कि डायरेक्टली कैश में। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये भी है इस स्कीम के अंतर्गत कि जो भी व्यक्ति इस पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करेगा तो डिनोमिनेशंस जो होंगे वो hundred, thousand, ten thousand, one lakh etcetera इस तरीके के डिनोमिनेशंस में होंगे। यानी कि ऐसा नहीं है कि थर्टी नाइन थाउजेंड या फिर कुछ इस तरीके की जो अमाउंट है वो दिया जा रहा है जो कि इस तरीके की डिनोमिनेशंस में ना हो। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में ये भी है कि ये ट्रांसपेरेंसी लेकर आएगा और यानी कि ये पता चले, इस तरीके से इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के फॉर्म में ये पता चलेगा कि इतना अमाउंट जो है वो पॉलिटिकल पार्टी को दिया जा रहा है। अब वो कौन दे रहा है या कौन सी कॉरपोरेट या कंपनी दे रही है, इस बारे में उस व्यक्ति की आइडेंटिटी जो है वो एनोनिमस रखी जाएगी। यानी कि जब इलेक्ट्रल बॉन्ड्स जिस व्यक्ति ने बनवाए हैं उसका नाम उन इलेक्ट्रल बॉन्ड्स पर रिफ्लेक्ट नहीं होगा।
इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे फ़ायदा ये होगा कि जिस पॉलिटिकल पार्टी को दिया जा रहा है वो फंडिंग की जा रही है, तो इससे ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को या किसी को भी ये पता नहीं चलेगा कि कौन किसके फेवर में कितना है, यानी कि कितना फाइनेंशियल सपोर्ट कर रहा है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, जिसकी वजह से किसी के ऊपर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी प्रेशर ना बना पाए। इसके अलावा ये भी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो कंपनीज़ हैं स्पेसिफिकली, तो कंपनीज़ में पहले कुछ रिस्ट्रिक्शंस थी कि वो कुछ पर्टिकुलर अमाउंट तक ही फंडिंग कर सकते हैं, लेकिन कंपनीज़ एक्ट 2013 के आने के बाद कंपनीज़ एक्ट के द्वारा ये भी अमेंडमेंट हो गई जहाँ पर उनके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी, कोई बार नहीं था कि कितने अमाउंट की ही उनको डोनेशन करनी है। देखिए, इस स्कीम के आने से पहले प्रॉब्लम क्या थी? इस स्कीम के आने से पहले बात ये थी कि कोई भी कैश में जब फंडिंग कर रहा है तो वहाँ पे गवर्नमेंट को पता नहीं चल रहा कि किसने कितना कैश में किस कौन सी पार्टी को फंड किया है। लेकिन जब इलेक्ट्रल बॉन्ड्स इशू कर दिए गए हैं तो इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में अमाउंट तो स्पेसिफाइड है कि कोई भी पर्टिकुलर पर्सन है उसके द्वारा जो इतना अमाउंट है, पर्टिकुलर अमाउंट वो फंडिंग के लिए जा रहा है, पॉलिटिकल फंडिंग के लिए जा रहा है, इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में चला गया है, तो ऑब्वियस सी बात है कि टैक्स एग्जेम्पशंस भी मिल जाती हैं ऐसे में। तो यानी कि अब यहाँ पर व्यक्ति गबन नहीं कर सकता है, उसकी जो चांसेस हैं ब्लैक मनी इकट्ठा करने के या फिर मनी लॉन्ड्रिंग जैसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होने का, वो चांसेस बहुत कम हो जाते हैं और ऐसी प्रॉब्लम्स के साथ आराम से डील किया जा सकता है उस गवर्नमेंट द्वारा। लेकिन अब यहाँ पे समस्या क्या आती है? प्रॉब्लम यहाँ पर यानी कि जो चैलेंज किया गया है इस स्कीम को, उसमें बहुत सारी इश्यूज आते हैं। उनमें से एक इशू तो ये है कि आप ये कह रहे हैं कि उस व्यक्ति का नाम एनोनिमस रहेगा जिस व्यक्ति का जो व्यक्ति इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में यानी कि इलेक्ट्रल बॉन्ड्स के द्वारा एक पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग कर रहा है। लेकिन बात यह है कि क्योंकि एसबीआई बैंक एक सेंट्रलाइज्ड बैंक है जो कि आरबीआई के अंडर में है, और आरबीआई किसके अंडर में है? वो खुद रूलिंग पार्टी के अंडर में है। यानी कि ये रूलिंग पार्टी आरबीआई के द्वारा अकाउंट्स मंगवाने से मंगवा कर वो इस बात का ब्यौरा ले सकती है कि किस व्यक्ति के द्वारा कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को कितना अमाउंट जा रहा है। यानी कि रूलिंग पार्टी को तो पता चलेगा, लेकिन और बाकी की पब्लिक को या फिर दूसरी जो नॉ जो नॉन रूलिंग पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको ये कभी पता नहीं चलेगा कि उनको फंडिंग कौन कर रहा है। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर ये भी है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ जिनको ये फंडिंग की जाएगी, उन पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास कम से कम पिछले इलेक्शन में कम से कम वन परसेंट वोट आया होना चाहिए as per the Representation of People's Act 1951। तो ये तो इन शॉर्ट In short electoral bonds scheme के बारे में बात हो गई। अब आता है इशू यहाँ पर इस केस में और क्या-क्या रेस किए गए और उनको किस तरीके से डील किया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। देखिए, अब यहाँ पे इश्यूज ये हैं कि आप कह रहे थे, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि एनोनिमिटी के रिस्पेक्ट में, तो ये जो एनोनिमिटी है ये उस व्यक्ति की, ये रूलिंग पार्टी को तो फिर भी पता चल रहा है, लेकिन पब्लिक में किसी को पता नहीं चल रहा, पॉलिटिकल पार्टीज को भी ये नहीं पता कि उनकी फंडिंग किस तरीके से हो रही है। यहाँ पर एक और जो इशू था वो ये था कि क्या एक वोटर, क्या उसकी ये राइट नहीं है ये जानने की कि किस व्यक्ति ने कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को कितना सपोर्ट किया है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि जब कोई भी कॉरपोरेट या फिर कोई भी पर्सन ज़्यादा से ज़्यादा फंडिंग किसी पॉलिटिकल पार्टी की करेगा तो ज़्यादा चांसेस उसके ये होंगे कि वो लेजिस्लेटिव पॉलिसीज़ में अपनी इंटरफेरेंस दे सकता है, यानी कि इंटरफेयर कर सकता है रूल मेकिंग पॉलिसीज़ में। अगर जो व्यक्ति जितना अमीर होगा, ऑब्वियस सी बात है कि वो उतना ही ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट कर रहा होगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो रूलिंग पार्टी है उसको सबसे पहले पता चलेगा, उसको तो पता चलना ही है कि कौन से व्यक्ति ने या कौन सी कंपनी ने उसको पॉलिटिकली कितना फंड दिया है या डोनेशन दी है। सो देयरफॉर कॉन्स्टिट्यूशनल फाइव जजेस बेंच ने यूनानिमस तरीके से इस बात को हेल्ड किया है कि जो Electoral bonds हैं वो एक व्यक्ति की फंडामेंटल राइट टू इंफॉर्मेशन को वॉयलेट करते हैं under article 19(1A, that is freedom, right to freedom of speech and expression. इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि जो Electoral bond जिस मकसद से लाया गया था वो कोई ट्रांसपेरेंट नहीं है जिस हिसाब से ऐसा माना जा रहा था, यानी कि ये भी कोई फुल प्रूफ नहीं है सिस्टम। और जहाँ पे एक्चुअली ये पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उनको अगर ये पता चलता है कि कौन व्यक्ति उनका कंट्रीब्यूटर है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो इन्फ्लुएंस हो सकती हैं। इसके अलावा वोटर की जो राइट है, राइट टू इंफॉर्मेशन, उसको भी ये पता होना चाहिए कि पॉलिटिकल पार्टी कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को कितनी फंडिंग मिल रही है। इस केस में दो इम्पॉर्टेंट प्रेसिडेंट्स को भी रेफर किया गया, जो कि ADR versus Union of India and PUCL versus Union of India, जहां पे ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी ये जजमेंट्स पास की थी और कहा था कि वोटर्स के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानना कि जब वो you know जब फ्रीडम टू वोट जब एक्सरसाइज कर रहे हैं तो ये भी पता होना चाहिए कि इस तरीके के जो Electoral bonds हैं वो कहाँ कहाँ कैसे कैसे यूटिलाइज किए जा रहे हैं।
इसकी रीजनिंग मैं आपको अभी भी बता चुकी हूँ कि रीजनिंग यही है कि जो भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, जो भी डोनेशंस दे रहा है पॉलिटिकली पॉलिटिकल पार्टीज़ को, उनका ज़्यादा चांसेस हैं कि वो लेजिस्लेचर को आराम से एक्सेस कर सकते हैं और पॉलिसी मेकिंग में उनका बहुत बड़ा बड़े तरीके से इन्फ्लुएंस हो सकता है। इसके अलावा ये बहुत ही पॉसिबल पॉसिबिलिटी है, हाई पॉसिबिलिटी है कि जो फाइनेंशियल कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं वो एक तरीके से कंसिडरेशंस हैं, क्विड प्रो क्वो जिसको हम कहते हैं, एक इस तरीके का अरेंजमेंट है कि लेन देन वाली चीज़ है कि इधर से भी दिया और उधर से भी लिया, you know एक एक्सचेंज है। तो इस वजह से क्या हो रहा है कि एक व्यक्ति जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंड कर रहा है और पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उसकी बात मान रही हैं और अपने एक तरीके से पॉलिसी मेकिंग में उस व्यक्ति के हिसाब से या उस कंपनी या कॉरपोरेट के हिसाब से चल रही हैं। This was the reasoning which was given in this case. I hope आपको इस केस से Electoral bonds क्या होते हैं ये समझ में आया होगा और इस judgement का जो समराइज्ड वर्जन है, जो सिंपलेस्ट तरीके से मैं आपको समझा सकती थी, वो मैंने आपको समझाया है। I hope you like this video. Thank you so much for watching this video.